कि यह पर दोस्तों आज हम सिखें एक साधान ब्याज के वेर इंपर्टम टोपी के देखिए दोस्तों कितने समय में 2500 रुपे का 10% से साधान ब्याज 1750 रुपे हो जाता है चारा अप्शन आपके सामने 5 प्रतिशन 5 वर्ष 10 वर्ष 7 वर्ष 8 वर्ष अब आपसे पुछा गया समय पूछा गया क्या पूछा गया तो समय का सुत्र क्या लागा है दोस्तों देखो समय बराबर होता है देखिए समय बराबर होता है प्याज गुनि सो बट्टा मुल्दन इंटू दर अब समय ब्याज कितना अपने बास सत्रा सो पचास सत्रा सो पचास सुत्र के सो आगे अब मुल्दन कित्ता है 2500 दर कित्ते अमरे बाद 10 प्रतिशत ठीक है अब काट दीजिए 2 सीपर से 2 सीपर गट गई 1 सीपर से 1 सीपर गट गई 25 से काटा 25 सते 124 यहीं कित्ता इंसर आया 7 तो 7 अपना राइट एंसर हो जाएगा यह ना कितने प्रतिशत दर से 3000 रुपे का 5 वर्ष के लिए साधन ब्याज 12 सुरुपे हो जाता है अब इसमें क्या पूचा दोस्तों दर पूचा आप से तो दर का क्या फर्मूला होगा वही वाला तो इसमें समय है समय की जग आप क्या लिख देंगे दर यह दर यहां से उटा के यहां लिख देंगे और इसमे को यहां लिख देंगे तो दर बराबर होगा वही वाला ब्याज इंटू सो बटा मुल्दन इंटू समय तो ब्याज कितना है अपने इसमें 1200 रुपे कितना है 1200 सो सुत्र के लग जाएंगे बटा अब यहां पर मुल्दन मुल्दन कितना है 3000 रुपे इंटू समय कितना है 5 रुपे ठीक है यहां पर 2 सीपर से 2 सीपर कट गई एक इस सीपर से सीपर कट गई यहां तीन से काटो तो 3 चोग 12 यानि कि 40 आगे पांस से काटा तो कितना आगे आठ आगे पांच आटों कि 40 तो 8 परिषियत यहां पर दर हो जाती है दर अपनी कितने होती 8 परिषियत अगला प्रस्ण देखिए एक प्रस्ण और बचाएं लास्ट पोस्ट्षण देखिए अब यह प्रस्ण ए दर कूटा किया रखो बस कुछ नहीं करना मुल्धन पूच्चा तो मुल्धन बराबर मुल्धन बराबर ब्याज गुनी 100 बटा दर इंटू समय तो ब्याज कितना अपने पास 300 रुपे हैं 100 सूत्र के आगे हैं अपने पास ठीके दर कितने प्रपास 15 परशन्ट दर है और समय कितना है 5 ठीके अब काट दीजिए इसको 15 से काट कि 15 दूनी 30 आ गया 15 दूनी 30 5 से काट आ 5,4,20 4 का गुना 100 में करेंगी तो कितना आएगा 400 आएगा तो 400 किस अप्षन में आ रहा C आप्षन अपने राइटेंग सरूरा ठीके अगर आपको वीडियो अच्छा लगते लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नों बोलें तेंक्यू